Hello everyone, we are back again. Determine I1 and I2. This circuit is ideal transformer circuit and we have to calculate I1 and I2. जब I1 और ये ideal transformer circuit में हम क्वेश्चन सोल्व करने के लिए क्या करते हैं, रिफ्लेक्टेड इंपिडेंस फाइंड करते हैं। तो रिफ्लेक्टेड इंपिडेंस कहाँ से फाइंड करेंगे, यहाँ से, ठीक है, प्राइमरी साइड से देखते हैं। मैंने कह दिया इसको ZR। उसे फाइंड करने के लिए मुझे चाहिए लोड इम्पिडेंस जो कि सेकेंडरी साइड में लगा, उसको देखना मुझे सेकेंडरी के टर्मिनल से। ये कह दिया मैंने उसको ZL। इसके आगे जो भी सर्किटरी होगी उसे ZL, ठीक है। तो ZL calculate करो। ZL यहाँ से मुझे क्या दिखाई देगा, यहाँ से यहाँ तक के टर्मिनल के इसके बीच में मैं देखूंगा बस केवल 2 ओम, ठीक है। तो ZR जो होता है हमारा वो क्या होता है, N1 upon N2 के स्क्वायर इंटू ZL होता है। तो N1 हमारा 3 है, N1 upon N2 का रेशियो कितना दे रखा, 3/1 इंटू ZL कितना आ गया 2, तो 9 2 जा 18, ये आ गया 18 ओम। तो अब ये ZR है, I1 क्या होगा, this war voltage 10 plus ZR। ZR क्या सीरीज में दिखाई देगा हमें यहाँ से, ठीक है। तो 14 at an angle of 0 10 plus ZR, ZR कितना आया हमारा, ये 14 at an angle of 0 14 ही हो जाएगा। 10 प्लस 18 कितना आ गया ये 14/28 यानी 1/2, 1/2 यानी 0.5। I1 आ गया हमारा 0.5 एम्पियर, ठीक है। और पूछा हमसे I2 की वैल्यू क्या होगी, तो हमें रेशियो पता क्या होता है, I2 upon I1 जो होता है वो N1 upon N2 के इक्वल होता है। लेकिन अभी हम देखेंगे करंट की डायरेक्शन डॉट में किस टाइप की है। I1 dot में एंटर कर रही है, एस आ रही है, इसमें एंटर कर रही है। I2 कैसे एस करके फ्लो हो रही है, ये भी एंटर कर रही है। जब दोनों करंट एंटर करती हैं या लीव करती हैं, ठीक है, तो वहाँ पे आता है माइनस, ठीक है। अगर एक एंटर कर रही है दूसरी लीव कर रही है तो पॉजिटिव, अगर दोनों एंटर या लीव कर रही हैं तो क्या आएगा, नेगेटिव। तो हमें I2 की वैल्यू चाहिए, N1, ये N1 और N2 के रेशियो हमें पता ही है। I2 upon I1 आया 0.5 माइनस N1 upon N2 कितना हो जाएगा, 3/1।
तो ये कितना आ जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, I2 equals to -1.5 ampere, ठीक है। तो ये आ गई हमारी I2 की वैल्यू -1.5 एम्पियर। I1 आया 0.5, I2 आया -1.5 एम्पियर, ठीक है। तो इसी टाइप से जो भी कुछ इससे रिलेटेड पूछता है तो ऐसे कैलकुलेट कर लेते हैं। I hope आपको समझ आया होगा। इस वीडियो में इतना ही। ओके, thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।